इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. K2 Zole Solution belongs to a group of medicines called antifingals. इसका इस्तिमाल तवचा के fungal infection के इलाज के लिए किया जाता है. ये ऐसे fungus को मार कर काम करता है जो athlete foot, छाले और दाद जैसे संक्रमन का कारण बनता है. K2 Zole Solution should be used in the dose and duration as prescribed by your doctor. इससे अधिक्तम लाब पाने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नियमित रूप से किया जाना चाहिए. जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल न करें, इससे आपकी स्थिती जल्दी ठीक नहीं होगी और इससे केवल side effect बढ़ सकते हैं. . डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी से अधिक समय तक दवा का इस्तेमाल न करें और अगर इलाज के 2-4 सप्ताह के बाद भी आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है, तो डॉक्टर को बताएं. . अगर आपको athlete foot की बीमारी है, तो अपने मोजे या tights को अच्छी तरह धोएं और अगर संभव हो तो अपने जूते को रोजाना बदलें. . इस दवा के सबसे सामाने side effect में उपयोग वाली जगह पर reaction जैसे, यानि की जलन, परेशानी, खुजली, लाल होना, त्वचा में छाले पढ़ना या फटना, रुखपन होना शामिल हैं. . कभी-कभी इसके कारण आपके बालों में पतलापन आ सकता है. ये आमतोर पर गंभीर नहीं होते हैं. लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको गंभीर अलजिक रियेक्शन हो सकता है, तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए. इसके लक्षनों में रैशेज, होंट, गले या चहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में कठिनाई शामिल है. अगर ऐसा होता है तो अपातकालीन सहायता प्राप्त करें. आखों के संपर्क में ना आने दें. सीधे आखों में चले जाने पर, अपनी आखों को पानी से धुलें और मेडिकल सहायता तु अगर आपको किसी अन्य एंटी फंगल दवा से अलजी हुई थी तो अपने डॉक्टर को यह बात बताएं. गर भवती या स्तनपान करवा रही महिलाओं के लिए यह क्रीम का इस्तिमाल केवल तब किया जाना चाहिए जब इसकी स्पष्ट रूप से जरूरत हो. वीडियो क पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.